क्लास थर्ड सब्जेक्ट कम्प्यूटर लेशन टू देखिए पहले हमने पीछ तक पढ़ाया था अब यहां से राज़ तो देखिए कम्प्यूटर इज अ मसीन कम्प्यूटर एक मसीन होती है इसी दिये यह तुमारी शरीर की वाशा को भी नहीं समझेगी विच यू यूज टू कम्यूटर विट मोगली जो तुम मोगली के साथ संबाद करने के लिए प्रयोग करते हो तू गिव इंस्ट्रक्शन्स टू दा कम्प्यूटर यानि कम्प्यूटर को नेदेश देने के लिए यू मस्ट यूज अलेंग बिच तुमको एक भासा का प्रयोग करना चाहिए जिसको कि वह समझ सके कम्प्यूटर वर्क्स भाइ यूजिंग अनली टू डिजिट्स जीरो एन वन कम्प्यूटर जीरो और एक अंकों का प्रयोग करते हुए कारिक अता है दीज डिजिट्स जीरो एन वन आर इलेक्ट्रोनिक पल्सेज और कोड्स ये अंग 0 और 1 electronic pulse हैं या code है the code 0 and 1 used by the computer are known as binary numbers यानि code 0 और 1 जो computer के द्वारा प्रयोग किये जाते हैं binary number कह जाते हैं all the data fed into the computer in the form of numbers यानि computer के अंदर जितना भी data डाला जाता है वहाँ number के रूप में होता है number के रूप में और अच्छरों के रूप में symbols symbol के रूप में and sign और संकेतों मतलब चिन्नों के रूप में particular binary number यानि इनके लिए एक business binary number होता है that is produced by the input unit जो की input unit के द्वारा पैदा किया जाता है मतलब यह है कि जितना भी computer के अंदर आप data डालेंगे चाहे कोई भी चीजो वो input unit जो होती है input device वो उस data को binary number में change कर देती है जिसको computer अपने अंदर feed कर लेता है since क्योंकि computer understand only 0 and 1 क्योंकि computer cable 0 and 1 को ही समझता है the language of computer is known as binary language computer की भाषा को binary language कहा जाता है here is a word written in the course that is a computer might use यानि यहाँ पर शब्द है written in the course के रूप में that is computer might use जिसको computer यूज कर सकता है 0 1 0 0 1 0 means होता है yes और 0 1 0 0 1 1 means P 0 1 0 1 1 0 means O 0 1 0 1 1 1 means P a computer understands some special language a computer विशेश भाषाओं को भी समझता है such language are called computer language यह भाषा हैं computer की विशेश भाषा हैं कहलाती है like any other language किसी दूसी भाषा की तरह these languages have their own alphabet and grammar यह भाषाएं भी अपनी बढ़ माला और व्याकर्ण रखती हैं grammar of a computer language is the rules तो computer की व्याकर्ण होती है वो name होती है that specify how to write the instruction और command जो इस बाषा कोई विशेशी करण करती है कि computer को निर्देश और command किस तरीके से दें ठीक है इससे आगे फिर पढ़ाएंगे धन्यवाद